राधे कृष्णा मित्रो कैसे हैं आप सब? मुझे उमीद है आप अच्छे होंगे, सुवस्त होंगे, एबं मजे में होंगे दोस्तो इस वीडियो के मैध्यम से मैं आपको बताने बाला हूँ कि L नाम बाले जातक, एबं P नाम बाले जातक यदि किसी भी प्रकार के शंबंध में आते हैं तो आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए दोस्तो यदि आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए लेकिन सबसे पहले क्या करना है आपको वीडियो लाइक कर देना है साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना है एबं वीडियो के नीचे में अपना नाम कमेंट कर देना है एबं वीडियो को ध्यान से सुनना है तो आईए अब वीडियो की सुरुवात करते हैं मित्रो एल नाम वाले जातक एबं पी नाम वाले जातक यदि किसी भी प्रकार के शंबंध में आते हैं तो आप दोनों के बीच में अनुकूलता की कमी बहुत जयादा होती है क्योंकि इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो अपने अपने जीबन में एक दूसरे से अलग एक दूसरे से भिन होते हैं ये हमेशा अपने जीबन में अपने अपने विचारों को अपने अपने दृष्टी कोन को सबसे पहले एबं सबसे जयादा महत्तो देते हैं एबम हमेशा अपने जीवन में अपने संस्कृती को अपने रहन सहन को सबसे पहले एबम सबसे जयादा महत्तु देते हैं एबम अपने संस्कृती के सामने में किसी और इनसान के विचारों को ये महत्तु नहीं देते हैं लेकिन इसके अलाबा यदि हम पी नाम बालों की बात करें तो पी नाम बाले जो भी जातक होते हैं वो बहुत जयादा बुद्धिमान, बहुत जयादा चालाक होते हैं दोस्तो आपको बता दे, इस नाम के जो भी जातक होते हैं, वो हमेशा अपने जीबन में अपने समय को बहुत ज्यादा महत्तु देते हैं, एबं कभी भी अपने जीबन में अपने समय को बड़बाद करना, अपने समय का मिस्यूज करना पसंद नहीं करते हैं, दोस्तो आपक इनके गुस्से को शांत करने में, इनके क्रोध को शांत करने में बहुत जयादा मुस्किल, बहुत जयादा पड़ेशानी होती है, क्योंकि गुस्सा करने के बाद इनका जो क्रोध, इनका जो गुस्सा होता है, वो जल्दी सांत नहीं होता है, लेकिन इसके अलाबा, यदि हम एल नाम वालों की बात कड़े तो एल नाम वाले जो भी जातक होते हैं इनको हमेशा अपने जीवन में जोखिम लेना रिस्क लेना बहुत ज्यादा पसंद होता है ये कभी भी अपने जीवन में कोई भी जोखिम लेने से कोई भी रिस्क लेने से डरते नहीं है घवराते नही क्योंकि इनका जो confidence level होता है वो बहुत ज्यादा मजबूत होता है एबम इस कारण से ये हमेशा कोई न कोई जोखिम कोई न कोई रिस्क अवश्च लेते हैं मित्रो L नाम वाले जातक एबम P नाम वाले जातक इन दोनों के बाड़े में इतनी बाते जानने के बाद यदि हम ये जानना चाहें कि आपको साधी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए मित्रों आप दोनों के बीच में जो बंधन बनेगा वो सामान्ने रहेगा नजयादा मजबूत नजयादा खराब दोस्तों मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा साथ में एस्ट्रोपोर्यू को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा एबं वीडियो के नीचे में आप अपने इस्ट देवता का नाम कमेंट अवश्य कर दे एबं वीडियो हर जगह से यार कर दे तो हम सम मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवद